Nostradamus एक बहुत जाने माने फ्रेंच एस्ट्रोलॉजर जिन्होंने सिक्सटीन सेंचुरी में अपनी book the prophecies of Nostradamus में कुछ प्रेडिक्शंस लिखी थी। उनकी उस किताब में से काफ़ी प्रेडिक्शन फ्यूचर में सच भी हुई थी, जैसे 1666 में हुई the great fire of London, 1945 में हुआ हिरोशिमा और नागासाकी पे बॉम्बिंग, और ट्वेंटियथ सेंचुरी में द राइज ऑफ हिटलर, और इसके अलावा और भी बहुत सी प्रेडिक्शन फ्यूचर में सच हुई थी। लेकिन इस वीडियो में हम Nostradamus की उन प्रेडिक्शन के बारे में बात करेंगे जो ईयर 2023 से और आने वाले कुछ सालों से लिंक्ड है। लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो बिना टाइम वेस्ट करे हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपने इलॉन मस्क का तो नाम सुना ही होगा और हमें इलॉन मस्क के मार्स ड्रीम के बारे में भी पता होगा, जहां इलॉन का सपना है कि वो मार्स पे लाइफ पॉसिबल करना चाहता है। इसी ड्रीम को पूरा करने के लिए इलॉन मस्क और उनकी कंपनी स्पेस एक्स काफी समय से इस पर काम कर रहे हैं और इसी से रिलेटेड स्पेस एक्स ने बताया कि बाय 2029 इलॉन मस्क मार्स पे लैंड कर जाएंगे। ये तो हो गई इलॉन मस्क के ड्रीम के बारे में बात, लेकिन सिक्सटीन सेंचुरी में Nostradamus ने मार्स के ऊपर लैंडिंग की प्रेडिक्शन के बारे में अपनी बुक में लिखा है, लाइट्स फॉलिंग ऑन मार्स। कहा जाता है कि सिक्सटीन्थ सेंचुरी में लिखी गई ये प्रोफेसी मार्स पे ह्यूमंस के लैंडिंग करने के बारे में बताती है, जहां लाइट्स फॉलिंग का मतलब मे बी स्पेसशिप का लैंड होने से लिंक्ड है। कहा जाता है कि Nostradamus ने अपनी बुक में World War 3 होने के साथ साथ यूक्रेन रशिया वॉर की भी प्रेडिक्शन लिखी है। Nostradamus ने लिखा है, seven months into the great war people dead of evil doing. Seven months into the great war का मतलब ये निकल के आया है कि रशिया यूक्रेन वॉर एक मैसिव World War 3 में चेंज हो सकती है, या फिर ये प्रेडिक्शन बरसों से चल रही चाइना और ताइवान के कॉन्फ्लिक्ट के बारे में भी बताती है, जहां चाइना ताइवान को अपना पार्ट बताता है और ताइवान को अपने अंडर करना चाहता है। और ये भी कहा गया है कि चाइना और ताइवान का ये कॉन्फ्लिक्ट एक बड़े मैसिव वॉर का कारण बन सकता है। इस प्रेडिक्शन को समझने से पहले हम पॉप शब्द का मतलब समझते हैं। पॉप टर्म अक्सर यूज की जाती है head of Roman Catholic church, यानी कि रोम सिटी के कैथोलिक चर्च के हेड के लिए। Currently head of Rome Catholic church है पॉप फ्रांसिस। Nostradamus ने न्यू पॉप की प्रेडिक्शन के बारे में अपनी किताब में लिखा है, इस प्रेडिक्शन का मतलब है Pope Francis Roman Catholic church के आखिरी और अच्छे हेड होंगे और उनके बाद जो भी आएगा वो सिर्फ डिस्ट्रक्शन और प्रॉब्लम्स ही फैलाएगा। उस प्रेडिक्शन में पीटर द रोम भी लिखा है, मे बी ये अगले आने वाले पॉप यानी हेड का नाम है, और वहाँ ये भी लिखा है after which the seven hilled city will be destroyed, और सेवन हिल्ड सिटी और कोई नहीं बल्कि इटली की कैपिटल रोम ही है।
वर्ल्ड में कोविड 19 और यूक्रेन रशिया वॉर के कारण ग्लोबली इकोनॉमिक क्राइसिस चल रहे हैं, जहां लिविंग कॉस्ट, फूड प्राइसेस दिन ब दिन इंक्रीज हो रहे हैं। और कहा जाता है कि nostradamus ने इसके बारे में भी प्रेडिक्शन करते हुए लिखा है, so high will be the bushel of wheat rice that man will be eating his fellow man. यहाँ वीट हम इन जनरल सेंस फूड को कह सकते हैं, जहाँ फूड प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होंगे। तो गाइज ये nostradamus की प्रेडिक्शन जो कहते हैं कि ईयर 2023 और कुछ आने वाले सालों से लिंक्ड है। nostradamus की इन प्रेडिक्शन का सच होना कहना काफ़ी मुश्किल है और इन प्रेडिक्शंस पर विश्वास करना या ना करना ये टोटली आपके ऊपर है। तो गाइज आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लेना, सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी फॉलो कर लेना। साथ ही अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करना ना भूलना। मिलते हैं गाइज अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching.